हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. कैसे आप सब? होप आप खैरियत से होंगे। आज हम बात करेंगे durri perfume के बारे में, जो अहमद अल मगरिबी की ही एक प्रोडक्ट है। इसके बारे में बहुत कम लोगों ने बात किया है। आप वीडियो को पूरा देखें, आप खुद डिसाइड करें फिर ये Perfume आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो चले शुरू करते हैं। इनकी वेबसाइट पे जो नोट्स मेंशन है वो है ओजोनिक टॉप नोट और मैंगो इनके टॉप नोट में है, और हार्ट नोट में प्रलाइन और प्रलिन एक स्वीट शुगरी कैरामेलिक टाइप की नोट्स है जो एकॉर्ड होती है, उसका यूज़ किया है इन्होंने। और Turkish rose, vanilla, patchouli, base note में वेनिला, पचुली, एम्बर और मस्क, इन सारी चीज़ों का इन्होंने इस्तेमाल किया है। ज़्यादा कुछ मेंशन नहीं है, बहुत सारे नोट्स मेंशन नहीं है, थोड़े से चंद नोट्स मेंशन है जो कि इसमें सारी चीज़ में मिलती है जब इसको अप्लाई करते हैं तब। मैंने भी इसको यूज़ किया। तो अभी इसके बॉक्स के बारे में बात करते हैं। तो इसका बॉक्स इस टाइप का है और ओपन करने के बाद में बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही प्यारी बॉटल है। इसका स्प्रेयर भी उसी तरह सारे जैसे इनके स्प्रेयर्स बहुत अच्छे हैं, वैसे ही इनका इसका भी स्प्रेयर बहुत अच्छा है। इसके टॉप में यहाँ पे अहमद लिखा हुआ है, बहुत प्यारा लगता है यार ये। ऊपर ऐसा जैसे ग्लास या डायमंड टाइप का इसमें इन्होंने शेप दिया है और बहुत अच्छी बॉटल है यार। ये हमको क्यों नहीं मिलती? <laughs> चाइना चाइना बहुत अच्छी बॉटल्स बनाता है यार, बहुत अच्छी बॉटल्स बनाता है जो दुबई में सप्लाई करता है। हम लोग इंडिया में बैठे हैं तो हमारे पास बॉटल्स और ये इस टाइप की कैप्स ये सब मिलना बहुत मुश्किल है। चाइना से मंगाना बहुत एक्सपेंसिव है, पर होगा इंशाल्लाह धीरे धीरे हमारे ब्रांड में भी हम अपग्रेड जब करेंगे तो ज़रूर हम आ, ऐसे कैप्स और कैप्स और ऐसी बॉटल्स का हम भी इस्तेमाल करेंगे ज़रूर इंशाल्लाह। तो अब रही बात इसकी सेंट प्रोफाइल के बारे में। तो दोस्तों इसकी सेंट प्रोफाइल जो है वो बहुत ही स्वीट, खट्टी मीठी और एम्बरी, वुडी और थोड़ी सी एनिमेलिक, बहुत ही सेंसुअल, बहुत ही रिफ्रेशिंग और बहुत ही ज़्यादा मूड को अपलिफ्ट करने वाली, बहुत ही डिफ्यूजिव, बहुत ही रेडिएंट, एक जैसे लाइट फैल रही हो उस तरह ये फैलता है। और इसकी खुशबू बहुत ही मूड को बहुत अपलिफ्ट करती है, बहुत ही रिफ्रेशिंग, एक हैप्पी मूड बनाती है, क्योंकि ये इसके अंदर जो स्वीट क्या जो कैरेमेलिक टाइप की जो नोट्स है उसका जो इस्तेमाल है वो वो हमारे मेमोरी में जो हिट होता है वो हमारे बचपन की जो खुशियाँ थी उस मेमोरी में हमको ले जाता है। और जो इसके अंदर मैंगो का इस्तेमाल है, मैंगो बहुत से लोगों की बहुत ही फेवरेट फ्रूट में से रहा है। तो अक्सर लोगों का फेवरेट फ्रूट अगर पूछेंगे तो शायद मैंगो उनमें से एक हो। तो मैंगो का इस्तेमाल है। अब वो मैंगो मैंगो की भी हर हर मैंगो की अलग खुशबू होती है। अ, जैसे आप दशहरी की दशहरी या आपुस आम स्मेल करते हो तो अल्फांसो अगर आप स्मेल करते हो तो उसकी फ्रेगरेंस थोड़ी अलग है मार्केट में। तो सब हर मैंगो का एक अलग गांव का और उनके उस फील्ड का, उस ज़मीन का एक असर होता है और उस अस, उस ज़मीन के असर की उसके अंदर एक अलग सी खुशबू होती है और उसका फ्लेवर और उसका टेस्ट भी बहुत डिफरेंट होता है। तो इसके अंदर जो मैंगो है दोस्तों, तो आप इमेजिन ये करें कि एक तोतापैरी हमारे इंडिया बॉम्बे में मिलता है, तोतापैरी आम, वो पक गया हो, उसका पकने का ज़माना हो, उसके अंदर फिर भी जो है ना वो एक खटास होती है, एक सिट्रस टाइप का एक खटास होती है उसके अंदर। तो वो पका हुआ हो और उसको आप स्निफ कर रहे हो तो उस टाइप की एक फ्रेश मैंगो और फ्रेश सिट्रस सिट्रसी मैंगो और स्वीट मैंगोइश टाइप की सेंट प्रोफाइल आपको इसमें मिलेगी, जो थोड़े देर होती है इन इनिशियल बिगनिंग स्टेज में, टॉप नोट में होती है, उसके बाद में वो अपने ड्राई डाउन फेज में जाती है। मैंने इसको ट्राई किया, इसकी प्रोजेक्शन बहुत अच्छी थी। चार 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 पाँच घंटे तक ये प्रोजेक्ट कर रहा था, मुझे कॉम्प्लीमेंट भी मिलते रहे और सेम बंदा बार बार कॉम्प्लीमेंट दे रहा था क्योंकि उसको बार बार ये स्मेल आ रही थी और वो बोल रहा था कि ये बहुत अच्छी खुशबू आपने लगाया है। और उसके साथ में ये बारह घंटे के ऊपर कपड़ों पे था। आ, बहुत अच्छी खुशबू है यार, मैं मुझे मुझे बहुत पसंद आई। लोगों को पता नहीं कैसे इसको लोगों ने इसके बारे में ज़्यादा बात नहीं किया है, बट ये बहुत बहुत प्यारी खुशबू है। जिनको फ्रेश सिट्रसी एक अपने मूड को बना देने वाली, मतलब मूड बनाना है किसी को, बहुत ही रिफ्रेशिंग एक एनर्जेटिक मूड बनाना है, एक ऐसा मूड बनाना है जो बहुत ही चैलेंज को फेस करना है, या कहीं लाइक सुबह सुबह उठकर एक है ना एक रिफ्रेशिंग और एक पावरफुल ऐसा कुछ सेंट लगा कर जाना है, तो दिस इज़ द वन कि आप इसको लगा के जाए, ये मूड को आपको चेंज कर देगा, बहुत ही रिफ्रेश फ्रेश मूड कर देगा। अब रही बात इसके एरोमा केमिकल के बारे में, तो दोस्तों मैं इसको एक बार स्प्रे कर देता हूँ, उसके बाद में बात करते हैं। स्प्रेयर तो बहुत मस्त है, एक खट्टा मीठा आम <laughs> ये उसकी ओपनिंग उसी तरह है। हवा में कुछ डिफरेंट है और क्लोज आप इसमें स्मेल करोगे तो भी कुछ डिफरेंट है। तो इन हवा में और और स्किन पे बहुत डिफरेंट आपको महसूस होगा।
इसमें एक, एक केमिकल है जो मैंगो को रिफ्लेक्ट करता है, मैंगो के मॉलिक्यूल्स में इस्तेमाल किया जाता है, सिस्ट्री हेक्साइल आइसोब्यूट्रेट, ये उसका इस्तेमाल किया गया है। और मैंगो एकॉर्ड का भी इसमें इस्तेमाल किया गया होगा, सिट्रसेस का इसमें इस्तेमाल किया गया है। और जो इसके पीछे से टर्किश रोज़ की जो स्वीटनेस है, रोज़ की स्वीटनेस, वो इसको लिफ्ट दे रही है। इसमें फ्लोरल ओजोन करके जो एक ओजेनिक वाइब है वो भी आ रही है कहीं ना कहीं, वो फ्लोरल ओजोन का इस्तेमाल किया गया है जो फ्लोरल एस्पेक्ट को थोड़ा सी लिफ्ट दे रहा है। बेंजाइल एसीटेट या बेंजाइल बेंजोएट, इसका भी इस्तेमाल किया गया है कहीं ना कहीं। इथाइल मेल्टॉल या और वेनिला दोनों का एक बहुत ही बेस्ट कॉम्बिनेशन, एक एडिबल जाइज लाइक आपको एक फील होगा जैसे खा लूँ या एडिबल चीज़ होती है उस टाइप का एक फ्लेवर होता है ना, उस टाइप की आपको फील आएगी। वो वेनिला और इथाइल मेल्टॉल का कुछ परसेंटेज डाइल्यूटेड किया हुआ महसूस होता है कि वो इसमें इस्तेमाल किया गया है। पचूली का इस्तेमाल है, आइसोई सुपर का इस्तेमाल है, गैलोक्सिलाइड, इथाइलाइन ब्रेसिलेट और ये सारे मॉलिक्यूल्स का इन्होंने मस्क बेस एक एडोनालाइड या हेबेनोलाइड, ये दोनों में से किसी का इस्तेमाल इन्होंने किया है, जो इसको पूरा एक राउंड राउंडनेस दे रहा है फ्रेगरेंस में। जो फ्रूटी एस्पेक्ट है उसमें L L M L glycolate A A G जिसको कहते हैं, फ्रुक्टोन का इस्तेमाल किया है फ्रूटी एस्पेक्ट को थोड़ा सी लिफ्ट देने के लिए, कुछ परसेंटेज में डाइल्यूटेड किया हुआ होगा, but it is very beautiful. बहुत लाइक आप उसके इसके स्निफ करते ही आप जो है ना इसके फ़ैन हो जाओगे। अगर आपको फ्रूटी और citrusy fresh type of scent profile पसंद है तो डेफिनेटली ये आपको बहुत पसंद आएगा। इसमें कहीं ना कहीं इन्होंने प्री साइक्लामिन बी का इस्तेमाल है, जो ग्रीनिश ग्रीन टाइप की इसकी टोन होती है और ग्रीन एस्पेक्ट को थोड़ा वो लिफ्ट करता है। तो मैंगो प्लस उसका जो खटास, खट्टी मीठी जो सिट्रसेस है वो, और फिर स्वीट, ये सारे जो है ना वो पूरे मैंगो को एक ऐसा एक फ्रेश मैंगो, पका हुआ रैप्ड मैंगो की तरह स्मेल कर रहा है। इसमें जो एनिमलिक नोट आ रही है वो कहीं ना कहीं एम्ब्रिनॉल का इसमें इसमें इस्तेमाल है, एम्बर एक्सट्रीम का इन्होंने इस्तेमाल किया है और एम्ब्रोसिनाइड क्रिस्टल्स का उसका भी शायद इन्होंने इस्तेमाल किया है। तो होप सो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करें। Thank you for watching, take care, bye, अस्सलाम वालेकुम।